नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। रूस और यूक्रेन युद्ध के बीच एक बड़ी खबर आ रही है कि रूसी जेट ने टक्कर मार करके अमेरिका के Drone को काला सागर में डुबो दिया है। इससे दो महाशक्तियों में टेंशन बढ़ गई है और सवाल उठ रहे हैं कि क्या अमेरिका और पश्चिमी देशों का अब यूक्रेन युद्ध में दस्तक होगी। इस सुन करके और सोच करके ही दुनिया सिहर जा रही है कि यदि पश्चिमी देश अमेरिका के साथ शामिल हुए तो अंजाम क्या होगा। मंगलवार को काला सागर के ऊपर तब अजीब स्थिति बन गई जब रूसी जेट और American M Q nine Reaper drone आमने सामने आ गए। सीएनएन के मुताबिक इस दौरान रूसी जेट ने अमेरिकी Drone के प्रोपेलर को क्षतिग्रस्त कर दिया। ये घटना तब हुई जब अमेरिका का reaper drone और रूस के दो फाइटर जेट SU-27 काला सागर के ऊपर अंतर्राष्ट्रीय जल सीमा में चक्कर लगा रहे थे। सीएनएन ने अमेरिकी अधिकारियों के हवाले से कहा है कि इसी दौरान रूस का एक जेट जानबूझ करके अमेरिकी Drone के सामने आ गया और जेट से तेल गिराने लगा। इस दौरान एक जेट ने Drone के प्रोपेलर को क्षतिग्रस्त कर दिया। ये प्रोपेलर Drone के पीछे लगा था। प्रोपेलर की क्षति के बाद अमेरिकी सेनाओं के Drone को काला सागर में डुबोने पर मजबूर होना पड़ा। बता दें कि प्रोपेलर Drone के पंखे की तरह होता है। इसको इसका ब्लेड जब घूमता है तो इससे थ्रस्ट बनता है और Drone को उड़ने में मदद मिलती है। काला सागर वो जल क्षेत्र है जिसकी सीमाएं रूस और यूक्रेन से मिलती है। यूक्रेन युद्ध की वजह से इस क्षेत्र में पिछले कई महीनों से सैन्य तनाव बना हुआ है। यूक्रेन युद्ध के दौरान रूसी और अमेरिकी विमान काला सागर के ऊपर उड़ान भरते रहते हैं, लेकिन ये पहली बार है जब दोनों देश के युद्धक विमान एक दूसरे के सामने आ गए और टकराव की ऐसी नौबत आ गई। इस घटना पर अमेरिकी वायुसेना ने सख्त प्रतिक्रिया दी है। अमेरिकी वायुसेना ने कहा है कि दो रूसी SU-27 विमानों ने एक अमेरिकी सेना की निगरानी और टोही मानव रहित MQ-9 drone को असुरक्षित और गैर पेशेवराना तरीके से इंटरसेप्ट किया। ये तब हुआ जब अमेरिकी Drone अंतर्राष्ट्रीय सीमा के अंदर उड़ान भर रहा था। अमेरिकी सेना के अनुसार सुबह सात बजकर के तीन मिनट पर रूसी SU-27 ने अमेरिकी Drone प्रोपेलर को नष्ट कर दिया। अमेरिकी सेना का दावा है कि रूसी जेट ने अमेरिकी Drone को टक्कर मारी और उस पर ईंधन भी गिरा दिया। अमेरिकी एयरफोर्स के अधिकारी कहते हैं कि यूएस एयर फोर्सेज यूरोप और एयर अफ्रीका के कमांडर जेम्स बी हेकर हमारा MQ-9 विमान अंतर्राष्ट्रीय हवाई क्षेत्र में नियमित संचालन कर रहा था जब इसे एक रूसी विमान द्वारा रोका गया और मारा गया, जिसके परिणाम स्वरूप दुर्घटना हुई और MQ-9 का पूर्ण नुकसान हुआ। दरअसल इस टक्कर के बाद अमेरिकी अधिकारियों को अपने Drone को समंदर में डुबाने पर मजबूर होना पड़ा। वे रूस से अपील करते हैं कि वह अपना ऑपरेशन पेशेवर तरीके से करे। अमेरिकी सेना ने कहा कि रूसी सेना की यह आक्रामक कार्रवाई खतरनाक है और इससे दोनों देशों के बीच टकराव बढ़ सकता है। जबकि रूस की तरफ से सफाई दी गई है कि हमने डुबोया नहीं है, बल्कि वो खुद डूब गया है, टक्कर से पहले की ये बात है और जानबूझ करके दूसरा रुख दिया जा रहा है। अब देखने वाली बात यह है कि क्या इसमें जो राजनेता हैं या राष्ट्र प्रमुख हैं उनका भी कोई बयान आता है, तनाव बढ़ता है। क्या जो यूक्रेन युद्ध चल रहा है उसमें अमेरिका और पश्चिमी देशों की डायरेक्ट एंट्री हो सकती है? इस सब पे हमारी नज़र रहेगी। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.